Everyone, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं बेस्ट typing jobs के बारे में, जो कि आप work from home कर सकते हैं, घर बैठे आराम से टाइपिंग वर्क कर सकते हैं। और ये एक लेजिट वेबसाइट है जहां पर typing jobs निकली है। आपको कहीं भी कोई भी चार्जेस नहीं देखने देने हैं, किसी भी तरह का कोई रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं देनी है। जो भी रजिस्ट्रेशन फ़ीस मांगते हैं स्पेशली टाइपिंग में या किसी भी जॉब में, ट्रस्ट करिए 99% फ्रॉड होते हैं, फेक होते हैं, वो पैसा लेकर भाग जाएंगे। तो आपको जहाँ भी जॉब में अप्लाई करना है सिर्फ उसी जॉब में अप्लाई करिए जो फ्री ऑफ कॉस्ट हो या फ्री ऑफ फीस हो या फ्री ऑफ चार्जेस हो, ठीक है, जिसमें आपका एक रुपये भी ना जाए। अब बारी आती है आ, हमारे प्लेटफॉर्म की, तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा अर्निंग मिल सकती है, मैं आपको वो भी बताऊँगी। इसके अलावा आप work from home कोई भी इसको कर सकता है। इसमें टेस्ट देना होगा सिंपल सा, जिसके आंसर्स मैंने आपको बता दिए हैं इस वीडियो में। तो अगर आप एग्जैक्ट आंसर्स, अगर आप पूरा आंसर करेक्ट करेक्ट जैसे मैंने आंसर्स आपको बताए हैं, अगर आप वही आंसर मार्क करेंगे तो आपका ईजिली टेस्ट भी क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, डिटेल में समझ लेते हैं। मेरे ख्याल से ये बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, इसको मिस मत करना। कैसे अप्लाई करना है, क्या डिटेल्स हैं इसकी, तो हम इसको डिटेल में समझ लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि जिससे आप किसी भी इन जॉब्स को मिस ना करें और आपके साथ जो भी साथी हैं या जो भी लोग हैं जो जॉब्स ढूंढ रहे हैं या जो कॉलेज में पढ़ते हैं, फाइनल ईयर में हैं, तो आप उनके साथ जॉब ज़रूर शेयर करें, या विमेन हैं जो कि part time jobs ढूंढ रही हैं, उनके साथ हमारा चैनल ज़रूर शेयर करें। आगे बढ़ते हैं, डिस्क्रिप्शन में कोई लिंक नहीं है, मैं पहले ही आपको बता दूं, वरना आप कमेंट सेक्शन में बोलेंगे लिंक दीजिए लिंक दीजिए। आपको सिंपली गूगल पर जाना है, राइटर बे सर्च करना है, पहली वेबसाइट आएगी, जो पहला लिंक आएगा बस आपको उस पर क्लिक कर देना है। राइटर बे एक ऐसा जेन्युइन प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको लिखने का काम मिलता है, टाइपिंग का जॉब मिलता है। अप्लाई बाद में करेंगे, हम पहले इनके बारे में पढ़ लेते हैं। तो ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। Top five profits, writers profit दिए हैं लास्ट थर्टी डेज़ के, डॉलर्स में यहाँ पर पेमेंट मिलती है, तो आपको कम मेहनत में ज़्यादा अर्निंग होगी as compare to Indian startups या इंडियन की जो इंडिया की जो भी टाइपिंग वेबसाइट्स हैं। कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं है, फ्री लाइफ टाइम मेंबरशिप आपको मिलेगी, wide variety of interesting projects मिलेंगे, असाइनमेंट्स मिलेंगे, आपकी अपनी फील्ड में भी मिलेंगे। अगर आप कुछ ग्रेजुएशन कर रहे हैं, अगर आपने ऑलरेडी ग्रेजुएशन किया है किसी फील्ड में, आपको उस फील्ड का भी टाइपिंग वर्क, राइटिंग वर्क मिल जाएगा। The right to manage the workload on your own आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे अपना वर्कलोड मैनेज करते हैं। सैलरी आपको कॉम्पिटिटिव मिलेगी, जो भी मार्केट में बेस्ट होगी। Enough room for personal growth, इसमें पर्सनल ग्रोथ का भी काफ़ी स्कोप है। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि आपको कोई भी इशू आता है उनके प्रोजेक्ट्स करते टाइम, तो राइटर सपोर्ट टीम आपके लिए ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल रहेगी।
ऑफ़र क्या कर रहे हैं, it's all about fair play, this is no catch, there is no catch, it is easy as it is writerbay dot com. ये एक फ्रीलांसिंग जॉब है, मतलब एज अ फ्रीलांसर आप काम करेंगे राइटिंग जॉब के लिए। फ्रीलांसिंग में क्या होता है, आपका टाइम होता है, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी है, आपके वर्किंग आवर्स हैं, आपको जब काम करना है आप तब काम करिए, जितना टाइम काम करेंगे उतने हिसाब से आपका पेमेंट हो जाएगा। अब यहाँ पर बेस्ट चीज़ क्या है कि आप यहाँ पर एज अ part time भी काम कर सकते हैं। मान लीजिए आप कहीं जॉब करते हैं या आप एक हाउसवाइफ हैं, आप दो तीन घंटे से ज़्यादा नहीं दे सकते हो, तो आप as a part time join कर लीजिए। लेकिन अगर आप खाली बैठे हैं, एज अ आप स्टूडेंट हैं, आप जॉब ढूंढ रहे हो, लेकिन आप सोच रहे हो कि मैं छः सात घंटे तो दे ही सकता हूँ या सकती हूँ, तो आप फुल टाइम ज्वाइन कर सकते हैं। फ्लेक्सिबल वर्किंग शेड्यूल रहेगा, आपके ऊपर डिपेंड करेगा। कॉन्फिडेंशियली कॉन्फिडेंशियलिटी की गारंटी रहेगी, आपकी जो भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन ये शेयर करेंगे, आपसे मांगेंगे, ये कहीं भी उसको लीक नहीं करेंगे, अपने पास प्राइवे एज अ प्राइवेसी मेंटेन करके रखेंगे। यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस रहेगा इनका। रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं, एटलीस्ट बैचलर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए। और इसके बाद ये जो पेमेंट है, ability to use either of the payment option, ठीक है, आप इस पेज पर क्लिक करेंगे तो आपको पेमेंट ऑप्शंस पता चल जाएंगे कि किस तरीके से कहाँ से ये पे करेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज आना चाहिए, इंटरनेट एक्सेस होना चाहिए और आपके पास एक लैपटॉप या फिर पीसी होना चाहिए। अगर आपके पास बैचलर्स डिग्री है या फिर आपको इनमें से किसी भी फील्ड में एक्सपीरियंस है तो फिर यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं और मोस्टली यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट आता है कि बात करें तो लैंग्वेजेस की, तो टॉप टेन जॉब्स हैं जो कि ये अलग अलग लैंग्वेजेस की हैं। आप लोकल लैंग्वेज में भी काम कर सकते हो, हिंदी में भी काम कर सकते हो, और भी जो भी आपकी लोकल लैंग्वेजेस है, तमिल, तेलुगु, बंगाली, उर्दू, इन सब में भी आप काम कर सकते हैं, बस आपको ढूंढना पड़ेगा। अब how we work, कैसे ये काम करते हैं, ये सब पढ़ लीजिएगा। और सिंपल सा है, आपको कैसे अप्लाई करना है, एक फॉर्म मिलेगा, एप्लीकेशन फॉर्म, आपको वो फिल करना है, एक शॉर्ट क्विज़ देना है। शॉर्ट क्विज़ के बाद एक शॉर्ट प्रॉम्प्ट होगा। सब कुछ मैंने इस वीडियो में बताया, आपको कुछ भी रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप डिट्टो कॉपी पेस्ट कर देंगे ना, आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। उसके बाद लास्ट में जब आपने क्विज़ दे दिया, प्रॉम्प्ट लिख लिया, उसके बाद आपको एक अपलोड करनी है अपनी फ़ोटो हायर एजुकेशन की, जो भी आपने हायर एजुकेशन किया है, मतलब ग्रेजुएशन, और अपने रेज्यूम की फ़ोटो। ठीक है, तो ये था इनके बारे में पूरा। अब यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा कि इनकी कंपनी के बारे में, और बाकी रिव्यूज़ वगैरह चेकआउट कर लीजिएगा। ठीक है, अप्लाई कैसे करना है अब इस पर आ जाते हैं। फॉर्म फिल करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं। जब आप इस फॉर्म के ऊपर बीच में आएंगे, जहाँ हमने रिक्वायरमेंट्स देखा था, वहाँ पर एक पेमेंट्स का लिंक आया था, कैसे आपको पेमेंट करना है और मतलब कैसे आपको इनसे पेमेंट लेना है। तो यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं, एक तो वेब मनी है जिसमें फाइव परसेंट कमीशन होता है और एक दो मिनट के अंदर आपका पेमेंट प्रोसेस हो जाता है। दूसरा है पेयोनीर, ये जस्ट है पेपाल की तरह से तरह पेपाल की तरह।
इसमें ग्लोबल बैंक ट्रांसफ़र होता है, आप कहीं से भी ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, इनके कुछ चार्जेस होते हैं, वो चार्जेस यहाँ पर कट किए जाते हैं। अब बारी आती है सैलरी की, आप कितना अर्न कर सकते हैं, तो इनका एक कैलकुलेटर दे रखा है। अगर आप यहाँ पर मान लीजिए पर डे के अगर आप दो पेजेस भी लिखते हैं, है ना, तो और आपने क्या देखना है, एक सेकेंड रुकिएगा बस। हाँ, अगर आप यहाँ पर डेज़ वर्कड पर मंथ, अगर आप चार दिन काम करते हैं एंड सिर्फ दो दो पेजेस लिखते हैं चारों दिन, तो आपको सेवेंटी फाइव डॉलर्स। अब मान लीजिए आप दो नहीं, आप पाँच पेजेस लिख सकते हैं, ठीक है, और आप महीने का दस दिन काम आराम से कर सकते हैं, लेट से पंद्रह दिन कर सकते हैं, तो सात सौ एक डॉलर आप कमा सकते हो। तो ये आपके ऊपर है, आप तीन तीन पेजेस डेली लिखो, आप पाँच पाँच पेजेस डेली लिखो, आप दस दस पेजेस डेली लिखो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। और यहाँ पर आप मान लीजिए अगर दस डॉलर का आ, कर रहे हो तो आपको एक हज़ार चार सौ दो डॉलर, और इसको अगर आप इंडियन मनी में कन्वर्ट करेंगे ना, इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे, तो काफ़ी अच्छी सैलरी है। तो ये काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है, जेन्युइन है, सबसे बड़ी बात ये है, क्योंकि आजकल बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं बट जेन्युइन प्लेटफॉर्म्स बहुत कम हैं। तो इसलिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर देना है। अब अप्लाई करने का प्रोसेस देख लेते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको टॉप राइट कॉर्नर पर या तो रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, अदरवाइज़ यहाँ पर तो हमको ये थ्री हॉरिजॉन्टल लाइंस पर क्लिक करना पड़ रहा है। यहाँ पर हमको यहाँ जाकर रजिस्टर का ऑप्शन मिला है। अब रजिस्टर के ऑप्शन पर आपको क्या करना है, पर्सनल डिटेल्स भरनी है, क्वालिफिकेशन भरना है, कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशंस भरनी है। पर्सनल डिटेल्स जैसे कि आपका first name, last name, date of birth, gender, country, city, तो ये सारी चीज़ें तो आपके लिए बहुत ही कॉमन है अगर आप भरते आए हैं फॉर्म, ठीक है। इसके बाद आपने ये रीड कर लेना है एक बार और कि आपको कैसे पे ऑफ मिलेगा, ठीक है, आपको कैसे महीने में दो बार आप विड्रॉ कर सकते हैं बड़े आराम से, पंद्रह पंद्रह दिन में कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद इसके बाद आपको अपनी एजुकेशन डिटेल्स भरनी है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन भरनी है, फिर आपका एक क्विज़ स्टार्ट हो जाएगा। अब वो क्विज़ के क्वेश्चंस प्लस आंसर्स हम देख लेते हैं। तो जो क्विज़ रहेगा वो इस टाइप से रहेगा। देखिए, आपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको अपनी नेटिव लैंग्वेज भी सिलेक्ट करनी है और आपने अपनी हाईएस्ट वेरीफाइबल डिग्री भी सिलेक्ट करनी है। बाकी सारी चीज़ें आप भर लीजिएगा आसानी से। आपको एक डिसिप्लिन भी, आप यहाँ पे पांच डिसिप्लिन, आप छः डिसिप्लिन सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस भी फील्ड में आपको एक्सपीरियंस है या आपको लगता है कि मैं इस फील्ड में काम कर लूँगा, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है। इसके बाद आती है बारी please indicate the software you have access. Programming language अगर आपको आती है तो आप कर लीजिएगा, नहीं तो काफ़ी ऐसी अदर चीज़ें भी हैं जो आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर एक्सेल का ऑप्शन आएगा, M S Excel, M S Word, Notepad, तो उन ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो कोडिंग वाले हैं उनको ही फॉर्म भरना है। ध्यान रहे फॉर्म और क्विज़ सबसे अच्छे से देना है क्योंकि इसके बेसिस पर ही आपका आगे शॉर्टलिस्टिंग होगी। तो यहाँ पर आपको टाइपिंग के बारे में मतलब अगर एक्सपीरियंस है तो टाइप कर दीजिएगा, मोटिवेशन लेटर है, यहाँ पर अपने बारे में थोड़ा बहुत टाइप कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आपने You have learned about our website from लिख देना, भर देना जहाँ से भी आपने देखा हो। उसके बाद आपको ये दोनों चेक बॉक्सेस पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आपके पास मेल आएगा वेरीफाई करने के लिए। आप उस मेल पर जाएंगे, click here to log in पर कर, क्लिक करेंगे, आपके पास स्टेप्स आ जाएंगे एप्लीकेशन फॉर्म के। स्टेप नंबर वन में आपको एक क्विज़ देना है, स्टेप नंबर टू में आपको प्रॉम्प्ट लिखना है। स्टार्ट करते हैं स्टेप नंबर वन। अगर आपने स्टेप नंबर वन कंप्लीट नहीं किया तो स्टेप टू पे आप मूव कर ही नहीं सकते हैं। तो पहला जो है वो है एक जनरल इन्फॉर्मेशन में अकेडमिक राइटिंग रहेगा यहाँ पर, फॉर्मल स्टाइलिंग ऑफ राइटिंग। सबसे अच्छी बात यह है क्विज़ लेने से पहले ये आपको कुछ पीडीएफ में देंगे, डॉक्यूमेंट्स देंगे जिसको आपको पढ़ना है कि अकेडमिक राइटिंग होती क्या है, अकेडमिक राइटिंग के क्या डूज एंड डोंट्स होते हैं, ठीक है, और क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं अकेडमिक राइटिंग में। पूरा कुछ इन्होंने आपको पीडीएफ के फॉर्म में दे रखा है। तो आपको इसको पहले पढ़ना है, उसके बाद आपका क्विज़ स्टार्ट होगा, जिसमें जो क्विज़ है वो फाइव मिनट का क्विज़ होगा, तीन क्वेश्चंस होंगे, एक उनका करेक्ट आंसर होगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिस्टेक्स कर सकते हैं, उससे ज़्यादा मिस्टेक्स नहीं कर सकते हैं। बट अगर आप हमारी वीडियो में जो भी हमने आंसर्स दिए हैं आप उनको फॉलो करेंगे तो एक भी मिस्टेक नहीं होगी। पहला क्वेश्चन देख लीजिए, choose the option that comprom that comprises the main attributes of the academic writing style. इसका ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन। तो आप बस एक वीडियो स्टॉप कर करके जल्दी से स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, क्योंकि अगर हमने एक एक क्वेश्चन डिस्कस करना स्टार्ट किया तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी एंड आपके लिए बोरिंग हो जाएगी। थर्ड सेकंड क्वेश्चन है select the option with the correct order of the academic writing process. इसका आंसर है option number B. Third question है what is the most important part of each academic essay thesis statement. ठीक है, इसमें करके नेक्स्ट करना है और आपका क्विज हो गया है। अब नेक्स्ट जो स्टार्ट होगा वो होगा प्लेगरिज्म पे। अभी प्लेगरिज्म क्या होता है, क्या क्या डूज एंड डोंट्स होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको एक पीडीएफ के फॉर्म में बताई जाएंगी। बेसिकली प्लेगरिज्म होता है कि कॉपी नहीं होना चाहिए, आप जो लिख रहे हो, जो भी आपकी राइटिंग्स है वो कहीं और मैच नहीं होना चाहिए, आप अपने मन से लिखेंगे, अपने रिसर्च के बेसिस पर लिखेंगे। तो ये पढ़ लीजिएगा क्या क्या प्लेगरिज्म के पॉइंट्स हैं और व्हाट इज़ नॉट प्लेगरिज्म, ये भी आपको पढ़ लेना है। जैसे ही आप पढ़ लेंगे उसके बाद आपके पास फिर से एक मैसेज आएगा कि आपका क्विज़ स्टार्ट हो गया है। उसके बाद ही तुरंत आपका क्विज़ स्टार्ट होगा जिसमें फाइव क्वेश्चंस होंगे और आप हार्डली फाइव मिस्टेक्स कर सकते हैं, बट कोई चांसेस ही नहीं है क्योंकि आंसर्स आपके पास पहले से होंगे। ठीक है, तो आई थिंक मुझे फर्स्ट का आंसर, हाँ, तो ये imagine you have been assigned to an order on a history subject with the World War Second. You need to indicate the time frame of the war. Will you cite this information? What for? Everybody knows it. 1939, 1945. First option होगा इसका। नेक्स्ट करना है। Proper phrasing means second option पे क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट करना है। If a researcher find synonym of for the author's language while keeping To the same general structure and meaning to the or meaning of the original, what type of plagiarism is it? तो फर्स्ट ऑप्शन है। Next, if you are an author of the piece of writing, how can you use this piece in your further research? Last option हो गया आपका ये। नेक्स्ट आता है फॉर्मेटिंग। फॉर्मेटिंग का कैसा स्टाइल होना चाहिए, क्या स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ लेनी है। उसके बाद बारी आती है क्विज़ की। फाइव क्वेश्चंस होंगे। What is the formatting style, इसका ऑप्शन है स्टैंडर्डाइज्ड अप्रोच है ये to create an academic paper. Second है select the option with the parts characteristics of A P A formatting style, इसका ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है option two. M L A requires the first page of your paper to be second option. Next, in M L A documentation how should the following parenthetical reference appear? Option number 3. In MLA, the references in at the end of your paper should be appear. Option 1 in alphabetical order by the authors. ठीक है, अब ये तीनों चीज़ें हो चुकी हैं। तीनों चीज़ों के बाद आता है कोर प्रिंसिपल कि क्या-क्या चीज़ें हैं, टाइमली डिलीवर करना है, इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है, ओरिजिनलिटी पर फोकस करना है और बिजनेस कम्युनिकेशन काफ़ी अच्छे से रखना है। ये सारी चीज़ें आपने पढ़ लेनी है क्योंकि इसके बेसिस पर भी आगे आपको एक क्विज़ देखने को मिलेगा, वो है जिसमें चार क्वेश्चंस होंगे और एक ही आंसर करेक्ट है। What is not the core principle of our company? Deadline extension. Next, in which case can you share your professional information, ask for the client's personal information? You cannot share or ask for any personal detail. कोई भी सिचुएशन हो आप नहीं पूछ सकते हैं। Next, which of the following is an appropriate way to name the final file you upload to the system? Order ID, topic of the project. Next, imagine that while working on the project you need to use the specific textbook but you do not have the access to it. क्या करेंगे आप? What would you do? Contact the client for help. Next, second option. ये हो गया कंप्लीट। अब आती है बारी नेक्स्ट स्टेप की। तो आपने यहाँ पर एकेडमिक राइटिंग का कर लिया है, अब बारी आती है प्रॉम्प्ट राइटिंग की। प्रॉम्प्ट राइटिंग में बेसिकली आपको क्या करना है, you will have to choose one out of two questions. दो क्वेश्चंस दिए रहेंगे, आपको कोई भी एक चूज़ करना है, उस पर आपको हंड्रेड टू वन फिफ्टी वर्ड लिखना है। अब आप इसके लिए चैट जीपीटी का भी यूज़ कर सकते हैं, बट बिल्कुल डिट्टो मत छाप दीजिएगा, थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करके आपको लिखना है। कॉपी पेस्ट नहीं करना है, आपको टाइप करना है, अदरवाइज़ ये कैच कर लेंगे। तो हम मैंने चूज़ किया था what is one cause of charity, one cause और charity that you would like to support and why. तो यहाँ पर ये आंसर है। चैट जीपीटी पे मैंने सिंपल क्वेश्चन टाइप किया और मैंने ये भी लिख दिया write in hundred and fifteen word and in simple English. तो यहाँ पर आ चुका है और मैंने उठा के सीधा टाइप कर दिया। आप चाहें तो आप इसको स्टॉप करके स्क्रीनशॉट लेकर सीधा यही टाइप कर सकते हैं। स्टेप थर्ड थ्री है ऐसे राइटिंग। यहाँ पर आपको 275 से 350 का ऐसे लिखना है किसी भी एक टॉपिक पर, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग ऐसे लिख सकते हैं, आप चैट जीपीटी के यूज़ हेल्प से ऐसे राइटिंग कर सकते हैं। इस तरीके से आपको ये फॉर्म्स भरने हैं। तो ध्यान रहे कि ये फॉर्म ज़रूर से फिल कर दीजिएगा। इसके अलावा बात करें अप्लाई करने का प्रोसेस, आप वेट करना है आपको और जो भी आपने मेल आईडी डाली है उसमें आपको एक्टिवली देखते रहना है, चेक करते रहना है कब आपका आ, मेल आ जाए एंड आपको फर्दर प्रोसेस बताया जाए। तो अगर आपको कोई भी इशू आता है ड्यूरिंग दिस प्रोसेस, अभी फॉर्म फिल करने में या फिर टेस्ट देने में, वैसे आई डोंट थिंक सो कोई प्रॉब्लम आएगा, अगर फिर भी आता है तो आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल पर जाकर, इंस्टाग्राम अकाउंट पर जाकर हमको पिंग कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा अगर आपको इस टाइप की जॉब्स, जेन्युइन जॉब्स चाहिए, और हमें थोड़ा सा स्पेसिफिकली बता दीजिएगा कि आप work from home ढूंढ रहे हैं, वर्क फ्रॉम ऑफिस ढूंढ रहे हो, किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में ढूंढ रहे हैं, तो अगर आप बताएंगे तो हमारे लिए ईजी होगा शॉर्टलिस्ट करना जॉब्स। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.